हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GS capsule में। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से रेगुलर वीडियोस आपको प्रोवाइड करा रहे हैं अलग-अलग exams के लिए। तो एक मैं हिंदी की सीरीज इसमें चला रहा हूँ जो हमारा R O R O, UP police constable और यूपी ट्रिपल एस सी की सारी परीक्षाएं, जिसमें जूनियर असिस्टेंट की परीक्षा है अभी सबसे रिसेंट में वही होनी है, उसमें जो हिंदी आएगी वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल ये साबित होगी। इसमें मैं डेली 50 क्वेश्चन के दो वीडियो आपके लिए अलग-अलग टॉपिक से डालता हूँ। तो ये हमारा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन यानी vakyansh ke liyeekshabd का दूसरा पार्ट है। इसका पार्ट वन जिसमें 50 क्वेश्चन है हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से उसको देख सकते हैं। ठीक है, तो आज हम इसके 50 क्वेश्चन करेंगे पार्ट टू में। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। जिसकी आशा ना की गई हो तो ये होता है आपका अप्रत्याशित। ठीक है, अप्रत्याशित। आशातीत क्या होता है? जो आशा से परे हो, ठीक है, या आशा से भी बहुत ज्यादा हो तो उसे बोलते हैं आशातीत। इसी की तरह एक शब्द और आता है जो वचन से परे हो, उसको बोलते हैं वचनातीत। ठीक है, जो वचन से परे हो। आगे चलते हैं। जिस पर आक्रमण किया गया हो तो जिस पर आक्रमण होता है वो कहलाता है आपका आक्रांत। ठीक है, इसके अलावा बाकी, बाकी जो है वो है आपके जो अपनी हत्या आप करे या स्वयं करे तो उसे बोलते हैं आत्मघाती। जैसे आपने देखा होगा आत्मघाती हमला। आक्रमण करने वाला ये कहलाता है आपका आक्रामक। सीमा का बलात् उल्लंघन या हमला करना, इसको बोलते हैं हम आक्रमण। और जिस पर आक्रमण ना किया गया उसे क्या बोला जाता है? अनाक्रांत। ठीक है, अनाक्रांत, ये भी काफी ज्यादा पूछा जाता है। अगला, पृथ्वी, ग्रहों, तारों आदि का स्थान, तो इसको क्या बोलेंगे? सिंपल अंतरिक्ष, ऑप्शन बी। जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके उसे बोला जाता है अप्रमेय। आपने मैथ में बचपन में पढ़ा होगा, प्रमेय नंबर एक, प्रमेय नंबर दो, इस तरीके से मैथ्स में रहती हैं जिन्हें हमें सिद्ध करना होता है। तो जिसे प्रूव ना किया जा सके या जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके उसे बोलते हैं अप्रमेय। और जिसका कोई प्रमाण ना हो उसे बोलते हैं क्या? अप्रमाणित। ठीक है, अप्रमाणित। और जो प्रमाणित ना हो वो क्या हुआ? अप्रमाणित। आगे चलते हैं। जिसका उपचार ना हो सके वो क्या होता है? असाध्य। जैसे असाध्य रोग। और जिसका उपचार आपका एक तरह से कठिन हो, जिसका उपचार करना कठिन हो उसे बोलते हैं दुसाध्य। उसका उपचार तो पॉसिबल है लेकिन वो थोड़ा कठिन है। असाध्य क्या हुआ? ये असाध्य रोग है, इसका कोई इलाज ही नहीं है। श्रम साध्य मतलब जिसे आप श्रम से साध सकते हैं, मतलब जिसे आप ज्यादा मेहनत कर कर अचीव कर सकते हैं तो उसे बोला जाता है श्रम साध्य, यानी श्रम से किसी चीज को साधना। तो असाध्य क्या हुआ आपका? जिसका उपचार ना हो सके। दुसाध्य क्या हुआ? जिसका उपचार या निवारण कर, उपचार करना कठिन हो। और श्रम साध्य जिसे मेहनत से हासिल किया जा सके या जिसका उपचार श्रम से किया जा सके।
आगे, दिए गए वाक्य के लिए प्रयुक्त होने वाले सही विकल्प को चुनिए। वह कवि जो तत्काल कविता करने में कुशल हो, इसको बोला जाता है आशु कवि, ठीक है, ऑप्शन डी। और जो राज दरबार वगैरह में कविता करता है, आपने सुना होगा, ये उसके दरबारी कवि हैं तो उन्हें राजकवि बोला जाता है, ठीक है। और जो कवियों में श्रेष्ठ हो उसे क्या बोलते हैं? महाकवि। जैसे महापुरुष होता है जो पुरुषों में श्रेष्ठ हो महाकवि, जो पुरुषों में उत्तम हो पुरुषोत्तम। इसी तरह आशु कवि आपका क्या होता है? जो तत्काल कविता करने में कुशल है। आगे, जिसे जीता ना जा सके उसे बोलते हैं हम अजेय, ठीक है। और जिस पर विजय पाना कठिन हो उसे बोलते हैं दुर्जय, ठीक है। अज्ञेय, ये तो अभी आपका वीडियो की परीक्षा में ही आया है, जिसे जाना ना जा सके। वीडियो 2023 का जो एग्जाम हुआ है, आपने नाम भी सुना होगा, बहुत फेमस कवि हैं सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन, वो भी अपने नाम के आगे क्या लगाते थे? अज्ञेय, ठीक है। और बाकी नीचे आप देख सकते हैं, जिसे जीता ना जा सके अजय, जिसे जाना ना जा सके अज्ञेय, जिसे पराजित ना किया जा सके अपराजय, और जिस पर विजय पाना कठिन हो दुर्जय। जो क्षीण ना हो सके उसे क्या बोलते हैं आपका? अक्षय, जिसका क्षय या क्षीण जिसका ना हो सके अक्षय। और अमिट, जिसे मिटाना कठिन हो, जैसे आपने सुना होगा कि उन्होंने मेरे ऊपर एक अमिट छाप छोड़ दी, इस तरीके से इसका मतलब क्या होता है? जो मिट ना सके। अपार, जिसका कोई पार ना हो, अपार धन। अनंत, जिसका कोई अंत ना हो। जो कहा ना जा सके उसे क्या बोलेंगे? अकथनीय, ठीक है, अकथनीय। और जिसके पास, जिसके अंदर या पास पहुंचा ना जा सके उसे क्या बोलेंगे? अगम्य। जिसमें कुछ करने की क्षमता ना हो वो होगा अक्षम। गोद में सोने वाली स्त्री, ये बहुत पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, 2 से 3 बार आ चुका है ये, इसे बोलते हैं अंकशायिनी, ठीक है, अंकशायिनी। अंक आपका गोद के लिए भी यूज किया जाता है। आगे, आशा से बहुत अधिक यानी आशातीत, ऐसे ही मैंने आपको क्या बताया था, वचनातीत। और जिसकी आशा ना की गई है वो क्या होता है आपका? अप्रत्याशित। परिव्रजक आपका क्या होते हैं? तो परिव्रजक बोला जाता है आपका आप्रवासी को, ठीक है, सॉरी माफ कीजिए, माफ कीजिए, संन्यासी, संन्यासी को, ठीक है, ऑप्शन सी, बी नहीं होगा, ये सी होगा यहाँ पर आपका, संन्यासी इसका सही आंसर है। आप्रवासी क्या होते हैं? किसी देश में आकर बस जाने वाले पर्यटक, दर्शनीय स्थलों पर घूमने वाले। अवश्य होने वाला, इसको क्या बोलते हैं? अवश्यम भावी, अवश्यम भावी। और जिसका निवारण ना हो सके वो क्या होता है आपका? अनिवार्य। जिसके बिना कार्य ना चल सके वो क्या होता है आपका? अपरिहार्य, ठीक है, अपरिहार्य। और अपेक्षित क्या होता है? जिसकी अपेक्षा या आशा की गई हो, यहां पर आप पढ़ सकते हैं, जिसकी आशा की गई हो। जो स्थिर ना रह सके, वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द क्या है? तो इसको बोलते हैं अस्थिर, अस्थिर। जिस पर आक्रमण किया गया हो उसे क्या बोलेंगे? हमने ऊपर भी देखा था, आक्रांत।
जो नहीं हो सकता उसके लिए क्या है? असंभव। बाकी तो देखिए कोई मतलब ही नहीं है। निम्नलिखित प्रश्नों में जो थोड़ा जानता है उसे क्या बोलते हैं? अल्पज्ञ। जो सब कुछ जानता है उसे क्या बोलते हैं? सर्वज्ञ। जो बहुत कुछ जानता है उसे बोलते हैं बहुज्ञ। आदि से अंत तक इसे बोलते हैं आद्योपांत, आद्योपांत। और देखिए और शब्द भी इसमें इंपॉर्टेंट है, जैसे जिसका प्रारंभ ना हो उसे बोलते क्या है आपका? अनादि। ऑप्शन ए जो है। समकालीन मतलब उसी समय में होने वाला, समयोचित और तर्कपूर्ण के लिए एक शब्द क्या होगा आपका? समीचीन। ठीक है, तर्कपूर्ण के लिए एक शब्द आपका समीचीन होगा। आगे देखते हैं, अवसर के अनुरूप बदल जाने वाले को क्या बोलते हैं आपका? अवसरवादी। जो खाने योग्य ना हो उसे क्या बोलेंगे? अखाद्य। ठीक है, पथ्य बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए पथ्य मैं आपको बताता हूं, ये बोला जाता है जो रोगी को देने वाला हल्का भोजन होता है उसके लिए पथ्य शब्द यूज किया जाता है। ठीक है, पथ संबंधी जो स्वास्थ्य के लिए उपयोगी हो, रोगी को दिया जाने वाला हल्का भोजन। अपाच्य क्या हुआ आपका? जो पच ना सके। अलभ्य जो ना मिलता हो, या फिर इसका हम क्या बोल सकते हैं? दुर्लभ। आगे देखते हैं बहत्तरवां, जिसके पास घर ना हो इसे बोला जाता है अनिकेत। ठीक है, अकिंचन किसको बोला जाता है? जिसके पास कुछ ना हो। ठीक है, जिसके पास कुछ ना हो उसे बोलते हैं अकिंचन। अभिषेक आपका क्या होता है? जैसे राजा के सिंहासनों पर सिंहासनारोहण का अनुष्ठान, जल छिड़कना। अकिंचन बहुत गरीब जिसके पास कुछ भी ना हो, ये इंपॉर्टेंट है, काफी पूछा जाता है। जिसे जीता ना जा सके उसे बोलते हैं अजेय। ठीक है, जो बहुत कठिनाई से मिलता है उसे दुर्लभ, जहां जाना या पहुंचना कठिन हो दुर्गम। कहते नहीं कि पहाड़ियों पर यह स्थान बहुत दुर्गम है, यहां पर जाना बहुत कठिन है। दोपहर 12 बजे के बाद इसको क्या बोलते हैं? अपराह्न। दोपहर 12 बजे का समय आपका मध्याह्न और 12 बजे से पहले पूर्वाह्न। आद्यंत का सही अर्थ क्या है? तो आदि से अंत तक, आद्यंत। और जिसका कोई अंत ना हो उसके लिए क्या होगा आपका? अनंत। जो प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके, हमने पहले देखा था अप्रमेय। जिसकी उपमा ना हो अनुपम, जिसके समान कोई दूसरा ना हो अद्वितीय, जिसका वचन या वाणी द्वारा वर्णन ना किया जा सके यानी अनिर्वचनीय। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आता है। निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द मृत्यु के लिए प्रयुक्त नहीं होता? तो अनागत जो शब्द है ये मृत्यु के लिए नहीं होता। चल बसा, इंतकाल, महानिद्रा, ये सभी मृत्यु के लिए यूज होते हैं। ठीक है, अनागत का क्या अर्थ होता है? जो ना आया हो या ना आया हुआ। आगे देखते हैं, जिस व्यक्ति पर अभियोग चलाए लगाया गया वो होता है अभियुक्त। ठीक है, अभियुक्त। इसके अलावा अपराधी का क्या अर्थ है? अपराध करने वाला। वादी का अर्थ वह जो किसी के विरुद्ध वाद या मुकदमा पेश करे। वह स्त्री जो छिपकर अपने प्रिय से मिलने जाती है तो इसको क्या बोला जाता है? अभिसारिका। ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा नया है। वह स्त्री जो छिपकर अपने प्रिय से या प्रेमी से मिलने जाती है, अभिसारिका। और प्रेम करने वाली स्त्री आपकी प्रेमिका।
परंपरा से चली आ रही बात के लिए प्रयुक्त होने वाला क्या शब्द है? तो उसको बोला जाता है आपका अनुश्रुति। नीचे से आप इसका डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। प्रतिश्रुति किसी बात के लिए दिए जाने वाले वचन को कहते हैं। तो प्रतिश्रुति क्या हुआ? किसी बात के लिए दिया जाने वाला वचन। व्याज स्तुति, निंदा के बहाने स्तुति को कहना कहते हैं। इसके अलावा अनुलोम, ऊपर नीचे की ओर आने जाने वालों के लिए प्रयुक्त होता है या ऊपर नीचे की ओर प्रयुक्त होता है। जिसके पास कुछ ना हो उसे बोलते हैं अकिंचन। और अज्ञ और अज्ञानी किसके लिए यूज होता है? जो कुछ ना जानता हो। जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा ना हो सके इसको बोलते हैं अतीन्द्रिय। ठीक है, अतीन्द्रिय। यहां पर आप देख सकते हैं जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा ना हो सके के लिए एक शब्द अतीन्द्रिय है। इंद्रियों को जीतने वाले को क्या बोलते हैं आपका? जितेंद्र। और इंद्रियों से संबंधित को ऐन्द्रिक। ऐन्द्रिक याद रखिए, ऐन्द्रिक में काफी ज्यादा ये भी पूछता रहता है। जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा है, सिंपल है आपका अजात शत्रु। खोज करने वाला इसको क्या बोलते हैं आपके? अव अन्वेषक, अन्वेषक। ठीक है, इसके अलावा देख लेते हैं अनुपम, जिसकी कोई उपमा ना हो। निवेशक, जो निवेश करने वाला अथवा पूंजी लगाने वाला। अन्विति का अर्थ क्या है? परस्पर संबद्धता या एकता, ये इंपॉर्टेंट है। अन्विति आपका परस्पर संबद्धता या एकता। बहुत कम बरसात होने के लिए कौन सा एक शब्द प्रयोग किया जाता है? तो अल्पवृष्टि। ठीक है, इसके अलावा वर्षा का अत्यधिक होना अतिवृष्टि, वर्षा का बिल्कुल ना होना अनावृष्टि। अतीन्द्रिय शब्द का आशय क्या है? तो अतीन्द्रिय होता है जो इंद्रियों की पहुंच से बाहर, ऑप्शन ए। इंद्रियों को वश में रखना वाला, इसके लिए एक शब्द क्या होता है आपका? दंद्रिय जीत। ठीक है, इंद्रिय जीत। जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो उसे क्या बोलेंगे? इंद्रजीत। ठीक है, इंद्रजीत। जितेंद्रिय नहीं होगा, देखिए जितेंद्रिय किसके लिए यूज होता है? जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो। ठीक है, इंद्र पर विजय पाने वाला इंद्रजीत। आस्तिक शब्द का क्या अर्थ होता है आपका? जो भगवान में मानता हो या जो ईश्वर पर विश्वास रखता हो, ऑप्शन डी। जिज्ञासु, जो ज्ञान की इच्छा रखता हो। विश्वसनीय या विश्वास पात्र, जिस पर विश्वास किया जा सके। नास्तिक, जो ईश्वर को ना मानता। पृथ्वी पश्चिम और उत्तर दिशाओं के मध्य के कोण को क्या बोलते हैं? इसे वायव्य कोण बोला जाता है। देखिए सारे कोण आपको याद होने चाहिए, ये कभी-कभी पूछ लेता है। पश्चिम और उत्तर दिशाओं के मध्यस्थ कोण आपका वायव्य होगा। उत्तर और पूर्व के बीच के कोण को ईशान कोण कहते हैं। पूर्व और दक्षिण के बीच की दिशा के को आग्नेय कोण और दक्षिण और पश्चिम के बीच की दिशा को नैऋत्य कोण कहते हैं। पूरब और उत्तर दिशा के बीच का कोण यह आपका ईशान कोण कहलाता है। ज्यादातर मंदिर वगैरह आपने देखे होंगे इसी दिशा में रखे जाते हैं।
पर्वत की तलहटी, तो इसको क्या बोला जाता है आपका? उपत्यका, ठीक है, उपत्यका। ऊपर की ओर उछला हुआ, इसके लिए क्या है? उत्क्षिप्त, उत्क्षिप्त। प्रक्षिप्त क्या हुआ? फेंका हुआ, जिससे हमारा शब्द प्रक्षेपास्त्र भी आपने सुना होगा। आरोहण, सवार होना। उत्थान, उठना या उठाना। जिसने ऋण चुका दिया हो उसे बोलते हैं उऋण, ऑप्शन बी उऋण। इसके अलावा बाकी जो शब्द हैं वो देख लेते हैं। जो वस्तु मिट्टी की बनी हो उसे बोलते हैं मृण्मय, ठीक है, ऑप्शन ए। इसके अलावा जिस वस्तु का वजन ना के बराबर हो भारहीन, जिसने परीक्षा पास कर ली हो वो उत्तीर्ण। उऋण देखिए, उऋण भी काफी पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। उन्नत मना शब्द का सही अर्थ क्या है? तो इसका सही अर्थ है उच्च भावों एवं विचारों से युक्त, ठीक है, अच्छे नहीं उच्च भावों से, याद रखिएगा। पहला ऑप्शन देखेंगे आप, अच्छे भावों एवं विचारों से युक्त नहीं, उच्च भावों एवं विचारों से युक्त। छाती के बल चलने वाला के लिए क्या है आपका? यह है आपका उरग, ठीक है, उरग। आगे देख लेते हैं इसके बारे में, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। छाती के बल चलने वाले के लिए एक शब्द उरग होता है। इसके अलावा भुजंग का अर्थ सांप, कुरंग का अर्थ क्या होता है? हिरन, ठीक है, भुजंग हो गया आपका सांप, कुरंग हो गया हिरन, और तुरंग आपका घोड़ा। इस संसार से संबंध, इसके लिए क्या होगा? ऐहिक, ठीक है, ऐहिक। इसके अलावा बाकी देखते हैं। इस लोक या संसार से संबंध रखने वाला सांसारिक, इस लोक से संबंधित ना हो वो क्या हुआ? अलौकिक। आभ्यंतर का सही अर्थ क्या है? किसी वस्तु का भीतरी भाग, ठीक है, किसी वस्तु का भीतरी भाग। जो किए गए उपकारों को मानता हो उसे बोलते हैं कृतज्ञ, जो ना मानता हो उसे क्या बोलते हैं? कृतघ्न, ठीक है, कृतघ्न इसका जो विलोम है। जिस पर कृपा गई की गई हो कृपा पात्र, उपकार करने वाला उपकारी। हरिश्चंद्र होना पद से संबंधित अंतर कथा को ध्यान में रखते हुए सही अर्थ बताइए। हरिश्चंद्र मतलब सत्यवादी होना, ऑप्शन सी। उच्च कुल में पैदा होने वाला व्यक्ति, तो ये होगा आपका कुलीन। सवर्ण क्या होता है? जो एक ही वर्ण में जन्म लेने वाले व्यक्ति होते हैं उन्हें बोला जाता है आपका सवर्ण, ठीक है। तो यही देखिए हमारे आज के सौ पचास प्रश्न थे, पचास प्रश्न मैं पार्ट वन में करा चुका हूं। तो I hope आपको ये सेशन पसंद आ रहा होगा। ये प्रश्न देखिए आपके हर परीक्षा में पूछे जाते हैं घूम फिर के, तो आप इसके रिवीजन प्लीज लगातार करते रहिए और अपना समर्थन मेरे चैनल के लिए जरूर बना के रखिए। Thank you so much.